फीट को इंच में कैसे बदलेंगे, इंच को सूत में कैसे बदलेंगे, या सूत से डायरेक्ट फीट में कैसे बदलेंगे, या मिलीमीटर को यानी एमएम को मीटर में कैसे करेंगे, या सेंटीमीटर को मीटर में कैसे करेंगे, यही सारी चीज़ के बारे में मैं बताऊंगा। नमस्कार दोस्तों, मैं इंजीनियर मुन्ना आपको स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल munnababu mixing पर। अब आज जो बताने वाला हूं कि मेरा जो टॉपिक है आप यहाँ देख सकते हैं Unit Conversion। Unit Conversion हमको करना क्यों जरूरी है? क्योंकि Unit Conversion करना इसलिए जरूरी है कि जब भी आप साइट में जाते हैं तो कोई भी वर्कर को आपको समझाने के लिए आपको ये सारी चीज़ जानकारी होना चाहिए, Unit Conversion जानकारी होना चाहिए। क्योंकि आपको अगर मीटर, सेंटीमीटर और एमएम में पता है तो उस चीज़ के बारे में आप ठेकेदार मिस्त्री को बताएंगे, अगर फीट इंच सूत के बारे में है तो उस चीज़ के बारे में बताएंगे। तो ये चीज़ आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो इस चीज़ को जानने के लिए अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल munnababu mixing को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करिए और दोस्त यार में भी शेयर करें ताकि उन्हें भी इस प्रकार की जानकारी मिले और वह भी कुछ सीख सके। तो चलिए हंसते मुस्कुराते रहिए और हमारे चैनल को हंसते मुस्कुराते सब्सक्राइब कीजिए और कुछ जानकारी भी प्राप्त कीजिए। तो चलिए मैं बताता हूँ Unit Conversion के बारे में। तो सबसे पहले मैं बताऊंगा कि फीट को इंच में कैसे चेंज करते हैं और इंच को सूत में कैसे चेंज करते हैं। तो चलिए मैं बताता हूं बोर्ड पर। आप बने रहिए मेरे वीडियो में और देखते देखते हमारे वीडियो को लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए, कमेंट भी कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए मैं बताता हूँ। जैसा कि सबसे पहले मैं बात करूँगा इंच के बारे में, फीट के बारे में। फीट इसके बारे में बात, इसके बाद आता है हमारा इंच, इसके बारे में, इसके बाद आता है हमारा सूत। तो फीट से इंच जाएंगे और इंच से सूत जाएंगे। तो जैसा कि आपको पता है कि एक फीट, एक फीट यहाँ हो गया, तो एक फीट में कितना इंच होता है हमारा? बारह इंच। एक फीट में कितना होता है? बारह इंच। और एक इंच में कितना होता है? आठ सूत। एक इंच में, बारह इंच में नहीं, एक इंच में हमारा आठ सूत होता है। तब इसको इन, आ, ये तो इंग्लिश में लिख दीजिए। अब इंजीनियरिंग भाषा में इसको कैसे करते हैं, तो आ, फीट के लिए सिंगल डैश, इसके बाद इंच के लिए डबल डैश, इसके बाद सूत के लिए ट्रिपल डैश। जहां भी अगर किसी भी ड्राइंग में या कहीं भी अगर आपको किसी भी अंक के ऊपर अगर सिंगल डैश मिले तो समझिए फीट में दिया हुआ है, और किसी भी अंक के ऊपर अगर आपको डबल डैश मिले तो समझिए वो आ, इंच में दिया हुआ है। किसी के, आ, किसी भी अंक के ऊपर अगर तीन डैश मिले तो समझिए सूत में दिया हुआ है। ये चीज मैं तो अब हमको फीट से इंच में जाना है तो क्या करना पड़ेगा, तो जबकि हमको पता है कि फीट से इंच में जाने के लिए हमको गुना करना पड़ेगा। कोई भी बड़ा से छोटा में जाने के लिए हमको क्या करना पड़ता है, गुना करना पड़ता है। और छोटा से बड़ा में आने के लिए हमको क्या करना होता है, भागा देना होता है। मतलब छोटा के बड़का बनाना है तो उसमें भाग देंगे, डिवाइड करेंगे तब ना बड़ा से छोटा होगा।
और छोटा बड़ा से छोटा करने के लिए हमको गुना करना पड़ेगा और छोटा से बड़ा जाने के लिए उसको डिवाइड करना पड़ेगा। तो जैसे कि यहाँ फीट से इंच में जाएंगे हम तो गुना करेंगे और इंच से सूत में भी जाएंगे तो उसमें गुना करेंगे। जैसा कि फीट से फीट से इंच में जाएंगे तो क्या करेंगे, इसमें गुना करेंगे। कितना से गुना करेंगे, बारह से, माने एक फीट में बारह इंच होता है तो इसमें कितना से गुना करेंगे, बारह से गुना कर देंगे। और इंच से सूत में जाएंगे तो इसमें इसमें भी गुना करेंगे, इसमें गुना कर देंगे हम आठ से। तो ध्यान रखिएगा, जब भी आपको फीट से इंच में जाना हो तो उसमें गुना करेंगे बारह से, और इंच से आपको सूत में जाना हो तो उसमें गुना करेंगे आठ से। उसका डिटेल में मैं बता रहा हूं। और अगर आपको सूत से इंच में जाना हो तो भाग देंगे आठ से। अगर सूत से इंच में जाना हो, अगर इधर से इधर जाना हो तो भाग देंगे हम कितना से, आठ से। और इंच से फीट में जाना हो तो कितना से भाग देंगे हम, बारह से। ध्यान रखिएगा, जब भी अगर फीट से इंच में जा रहे हो, माने बड़ा से अगर छोटा में जा रहे हो तो गुना होगा हमेशा, बड़ा से छोटा में जाएंगे तो गुना होगा, और छोटा से बड़ा में जाएंगे तो क्या होगा, भागा होगा। हमेशा ध्यान दीजिएगा आप। जैसे कि हम यहाँ फीट से इंच में गए तो बारह से गुना किए, इंच से इंच से सूत में गए तो आठ से गुना किए, और सूत से इंच में आए तो आठ से भाग दिए, और इंच से फीट में आए तो बारह से भाग दिए। तो जैसा कि अब बताएंगे कि एक फीट में कितना इंच होता है, एक फीट में कितना इंच होता है। तो जैसा कि आप देखिए, एक फीट, एक फुट या फीट लिखते, एक फुट में हमारा वो कितना होता है, बारह इंच होता है। एक फुट में बारह इंच, और एक इंच में बारह इंच होता है, और एक इंच, एक, एक इंच में हमारा आठ सूत होता है, आठ सूत होता है। और एक सूत में ध्यान दीजिएगा, एक सूत में तीन एम एम होता है। फिर से देखिए, एक फीट में बारह इंच, एक फीट में कितना होता है, बारह इंच होता है, और एक इंच में आठ सूत होता है, और एक सूत में तीन एम एम होता है। और ये तो हमारा फीट में होगा। अगर एम एम में जाएंगे, सेंटीमीटर जाएंगे, तो एक फीट में मेरा कितना सेंट, एक इंच में कितना मेरा सेंटीमीटर होता है, एक इंच में हमारा 2.54 सेंटीमीटर होता है। सेंटीमीटर में अगर इंच को सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो एक इंच में 2.54 सेंटीमीटर होता है। ध्यान दीजिएगा, एक इंच में 2.54 सेंटीमीटर। और अगर एमएम में जाएंगे, इस सेंटीमीटर में हो गया, और अगर एमएम में आप जाएंगे, इंच से एमएम में जाएंगे तो 25.4 एमएम होता है हमारा एक इंच में। और उसी प्रकार तो एक फीट में कितना एम एम होगा, कितना सेंटीमीटर होगा, तो एक फीट में हमारा हो जाएगा सेंटीमीटर में तीस पॉइंट फोर एट सेंटीमीटर, या अगर इसको एम एम में लेंगे तीन सौ चार पॉइंट एट एम एम हो जाएगा। मतलब एक फुट में बारह इंच, अगर सेंटीमीटर में लेंगे तो तीस point four eight centimetre, M M में लेंगे तो हमारा three zero four point eight M M. उसी प्रकार एक इंच में, एक इंच में हमारा आठ सूत होता है, और एक इंच में अगर उसको सेंटीमीटर में लेंगे तो हमारा two point five four centimetre, M M में लेंगे तो twenty five point four M M होता है, और एक सूत में तीन एम एम होता है। तो जब, जब भी आपको कोई बोले कि फीट से इंच में से, आ, आपको करना है, फीट से अगर इंच में करना है तो कैसे करेंगे, इंच से सूत में करना है तो कैसे करेंगे, जैसा कि बताएँ कि फीट से इंच में जाने के लिए बारह से गुना करेंगे और इंच से, इंच से फीट में आने के लिए बारह से भाग देंगे, और इंच से सूत में जाने के लिए आठ से गुना करेंगे और सूत से इंच में जाने के लिए आठ से भाग देंगे। जैसा कि एक इंच में बता दिए कि एक इंच में आठ सूत होता है, एक इंच में आठ सूत होता है, एक सूत में तीन एम एम होता है, एक फुट में बारह इंच होता है। और अगर कोई आपसे सवाल पूछे दो फीट में कितना इंच होगा, दो फीट में कितना इंच होगा, तो आप जैसा कि आप जानते हैं कि एक फीट में बारह इंच, एक फीट में आपका होता है बारह इंच, तो दो फीट में तो बारह गुना दो कर देंगे तो बारह दूना चौबीस इंच आपका हो जाएगा। उसी प्रकार अगर आपको चार, चार इंच, आ, चार, आ, को फीट में पूछ दिया तो चार गुना बारह कर देंगे, पाँच पूछ दिया तो पाँच गुना बारह कर देंगे, पा-, दस फीट में पूछ दिया तो दस गुना बारह कर देंगे। ऐसे ही जितना भी पूछ सके आप उसमें आराम से कर सकते हैं। तो आप देख लिए कि फीट से इंच में जाने के लिए क्या करना पड़ेगा, इंच से सूत में जाने के लिए क्या करना पड़ेगा, और सूत से, और मैं बता दूं नीचे और साफ बता देता हूं, आप ये सब नोट करते जाइएगा, कलम कॉपी लेके अगर बैठे हैं तो नोट कीजिए, बहुत ही चीज़ आपको ये काम आने वाला। अगर आप साइट पर जाएंगे तो ये चीज़ आपको बहुत काम आने वाला है। अगर आपको Unit Conversion नहीं आएगा तो आप साइट पर काम नहीं करवा सकते हैं, इसलिए आप ये चीज़ को ध्यान में रखें और माइंड में हमेशा ध्यान रखें। देखिए जैसा कि आप यहाँ देखिए, और इसको बड़ा कर देते हैं, अगर यहाँ पे सूत हो गया और यहाँ पे इंच हो गया और यहाँ पे हमारा फीट हो गया, तो जैसा कि यहाँ देखिए फीट से इंच में गए तो बारह से गुना किए और इंच से सूत में गए तो आठ से गुना करिए। उसी प्रकार अगर इधर से इधर जाएंगे, मतलब सूत से इंच में जाएंगे, सूत से इंच में जाएंगे तो आठ से क्या करेंगे, भाग देंगे, और इंच से फीट में जाएंगे तो क्या करेंगे, बारह से भाग देंगे। ध्यान देना है कि फीट से इंच में जाएंगे तो गुना करना है और इंच से फीट में आएंगे तो क्या करना है, भागा करना है। उसी प्रकार इंच से अगर सूत में जाएंगे तो गुना करना है और सूत से इंच में आएंगे तो क्या करना है, भागा करना है। इंच से सूत में <clears throat> सूत से इंच में आएगा तो भागा करना है, ये चीज़ आपको ध्यान देना है। चलिए ये चीज़ हो गया। और मैं बताता हूँ, ये तो हमारा हो गया आपका फीट इंच सूत। और बताता हूँ कि आपका मीटर, सेंटीमीटर और एमएम, जैसे कि एक मीटर में, एक मीटर में 100 सेंटीमीटर और एक सेंटीमीटर में 10 एमएम होता है। हो गया। तो मीटर से सेंटीमीटर में जाने के लिए इसमें भी हम क्या करेंगे, गुना करेंगे, और सेंटीमीटर से मीटर में जाने के लिए क्या करेंगे, हम गुना करते हैं। वही चीज़ है कि अगर हमको मीटर से सेंटीमीटर में जाएंगे तो गुना करेंगे, कितना से गुना करेंगे, 100 से गुना करेंगे। और सेंटीमीटर से मीटर में, मिलीमीटर में जाएंगे तो इसमें कितना से गुना करेंगे, 10 से गुना करेंगे। और अगर हमको मान लीजिए आपको यहाँ मिलीमीटर, सेंटीमीटर और मीटर, तो मिलीमीटर से आपको, आपको सेंटीमीटर में आना है तो क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे हम 10 से भाग देंगे। और सेंटीमीटर से अगर मीटर में आना है हमको तो क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे 100 से। ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा कि मीटर से सेंटीमीटर में जाने के लिए गुना होगा हमारा 100 से, और सेंटीमीटर से, अ, मिलीमीटर में जाने के लिए माने एमएम में जाने के लिए कितना से गुना करेंगे, 10 से गुना करेंगे। उसी प्रकार अगर आपको इधर से इधर जाना है, मिलीमीटर से सेंटीमीटर में जाना है तो 10 से भागा देना पड़ेगा, और सेंटीमीटर से मीटर में जाना है तो 100 से भागा देना पड़ेगा। अब चलिए मैं बताता हूँ कि एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होता है, एक सेंटीमीटर में कितने एमएम होता है। चलिए मैं बताता हूँ, बने रहिए मेरे वीडियो में और देखते रहिए और अपने दिमाग में बैठाते भी रहिए, और कॉपी किताब अगर लेकर बैठे हैं तो नोट करते भी रहिए। ये आपको बहुत हर जगह आपको काम आने वाला है, हर जगह अगर आप सेटिंग लाइन में हैं, रोड, हर एक जगह आपको ये काम आने वाला है। जानकारी के लिए भी आपको अगर किसी लड़के का पढ़ा रहे हैं वो भी तो आपको जानकारी आने वाला है। तो चलिए, एक मीटर, एक मीटर में, एक मीटर में हमारा कितना होता है, 100 सेंटीमीटर, और एक सेंटीमीटर में कितना होता है, एक सेंटीमीटर में हमारा कितना होता है, 10 एमएम। सबसे निचला हो गया। एक सेंटीमीटर में कितना हो गया, 10 एमएम। और एक मीटर में अगर कितना एमएम हो जाएगा, एक मीटर में कितना एमएम हो जाएगा, तो हमारा 100 से में अगर एक सेंटीमीटर में 100 और एक मीटर में 100 सेंटीमीटर, एक मीटर में कितना एमएम हुआ, एक मीटर में कितना एमएम। तो चूंकि हम जानते हैं कि 100 सेंटीमीटर बराबर कितना होता है, एक मीटर, एक मीटर। अब एक सेंटीमीटर में कितना, दस एम एम, तो सौ सेंटीमीटर में तो दस से गुना कर देंगे, इसलिए सौ सेंटीमीटर तो सौ गुना दस इक्वल टू वन मीटर, तो कितना हो जाएगा, इसलिए एक हजार एम एम हो जाएगा एक मीटर में। मतलब एक मीटर में आपका कितना हो जाएगा, एक हजार एम एम हो जाएगा। ये चीज आप ध्यान रखिएगा। एक सेंटीमीटर में दस एम एम, तो एक मीटर में कितना हो जाएगा, एक हजार एम एम हो जाएगा। तो एक मीटर में कितना हो जाएगा हमारा, एक मीटर में एक हजार एम एम हो जाएगा। और एक मीटर में सौ सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर में दस एम एम, तो एक मीटर में कितना, एक हजार एम एम होगा। अगर आपसे कोई पूछ दिया कि मीटर को सेंटीमीटर में कैसे चेंज करेंगे, सेंटीमीटर को मीटर में कैसे, इस चीज के अब मैं बताऊंगा कि एक मीटर में कितने फीट, कितने इंच और कितने सूत होते हैं। अगर आप कॉपी कलम लेके बैठे हैं तो इसको आप नोट कर लीजिए, बहुत आपको काम आने वाला है कि एक मीटर में कितने फीट, कितने इंच और कितने सूत होते हैं। तो चलिए मैं बताता हूं, बने रहिए मेरे वीडियो में और देखते रहिए और दिमाग में बैठाते भी रहिए कि क्वेश्चन है एक मीटर में कितने फीट इंच होते हैं। तो चलिए मैं बताता हूं कि एक मीटर में कितने फीट, कितने इंच और कितने सूत होते हैं। अगर तो एक मीटर में जो हमारा होता है तीन फीट, तीन इंच और तीन सूत होता है। ध्यान रखिए, एक मीटर में कितना होता है, तीन फीट, तीन इंच और तीन सूत होता है। ध्यान दीजिएगा, एक मीटर में तीन फीट तीन इंच। अब इसको मैं प्रूफ करके दिखाऊंगा, आप बने रहे मेरे वीडियो में और आपको मैं प्रूफ करके दिखाता हूं कि एक मीटर में तीन फीट तीन इंच तीन सूत ही क्यों होता है और इतना ही क्यों लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं बताऊं, सबसे पहले मैं बता थी क्या करूंगा, इंच जो हमारा है और सूत जो है वो हमारा, उसको सबसे पहले इंच में, जैसे कि मेरा इंच है तो इंच में इंच में उसको कन्वर्ट करेंगे। तो चलिए देखिए यहाँ के वन मीटर हो गया, यहाँ दस के दस रहेगा तीन फीट तीन इंच दस के दस रहेगा और तीन सूत को एक सूत में आ, हमारा आठ सूत में कितना होता है, एक इंच होता है। तो इसमें आ, हमारा तीन सूत है तो इसमें क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे कितना से, आठ से, आठ से डिवाइड करेंगे तो हमारा निकल जाएगा हमारा इंच में निकाल लेगा। इंच में जब निकालेगा तो उसमें आएगा zero point three seven inch. इसमें जो आएगा वन मीटर इक्वल टू कितना आ जाएगा, आ, तीन फीट तीन inch plus zero point three seven five inch. अब इसको जोड़ देंगे टोटल का, तो एक मीटर में हमारा आ जाएगा तीन फीट, तो इसमें आ जाएगा three point three seven five inch. ये हो गया। अब हमारा इंच में आ गया। अब इंच को क्या करेंगे हम, उसको फीट में चेंज करेंगे। तो इंच को फीट में चेंज कर, जैसा कि आप जानते हैं कि 12 इंच में एक फीट होता है, तो इसमें आप क्या करेंगे, फीट को और इंच को फीट में चेंज करते हैं। इंच को फीट में चेंज करने के क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं 12 से। तो 12 से डिवाइड करने के बाद इसमें जो मेरा आएगा zero point two eight one two five feet आएगा। कितना आएगा, zero point two eight one two five feet. एक मीटर इक्वल टू, अगर इसको हम तीन फीट प्लस इसको चेंज करेंगे तो कितना आएगा, इसको डिवाइड करेंगे ट्वेल्व से तो zero point two eight one two five feet. और इसको दोनों ऐड करेंगे तो एक मीटर बराबर कितना आ जाएगा, three point two eight one two five feet. इसलिए मैं बोला था कि एक मीटर में तीन फीट तीन इंच और तीन सूत होता है, तो और फीट में कितना होते हैं वो चीज मैं यहाँ बताया था। एक मीटर में आपका एक्चुअल जो आएगा three point two eight one metre है, इतना तक हम कहते हैं इतना फीट होता है। ये आपका एक्चुअल हो गया। अगर कोई फीट में पूछेगा कि एक मीटर में कितने फीट होता है, तो एक मीटर में हमारा कितना फीट होता है, three point two eight one feet. अगर फीट में भी पूछेगा, इंच में भी पूछेगा और सूत में भी पूछेगा तो उसमें हमारा हो जाएगा एक मीटर में तीन फीट तीन इंच और तीन सूत। और सूत को आपको मान लो सूत के आपको सूत को इंच में डिवाइड करना है और इंच को आपको आ, फीट में डिवाइड करना है, फीट में चेंज करना है, तो जैसा कि मैं बताया था सूत के इंच में करने के लिए क्या करेंगे, इसमें डिवाइड करेंगे कितना से, आठ से, और इंच को फीट में डिवाइड भाग जाने के लिए कितना डिवाइड करेंगे, कितना से, बारह से, जैसा कि मैं पिछले वीडियो में बताया था। तो इसी प्रकार की और जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल munnababu मिक्सिंग को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्त यार में भी शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, धन्यवाद।